नमस्कार प्रिय मित्रों, उत्तम संतान प्राप्ति के लिए आपके साथ आज एक ज्योतिषीय सूत्र हम साझा करने वाले हैं। आप ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि ऐसे विषय जनरली बताए नहीं जाते, लोग अपने पास इसको राज बना के रखते हैं और शेयर नहीं करते। आज इस श्लोक को डिकोड करेंगे, क्योंकि ज्योतिषियों ने श्लोकों के माध्यम से ही ज्योतिष के सारे विषयों के बारे में बताया है। तो यह भी गर्भाधान मुहूर्त की आज हम बात करेंगे, जो कि सोलह संस्कारों में से एक संस्कार है। पहले गर्भाधान संस्कार भी होता था, आज के समय में उसकी मान्यता खत्म हो गई है देश काल परिस्थिति के हिसाब से। और इस श्लोक में यह भी बता दिया गया कि पुत्र कामना जो स्त्री रखती है उसको गर्भाधान कब करना चाहिए। तो हम यहाँ कहेंगे आज के देश काल परिस्थिति में ये सब बातें पुत्र होगा या पुत्री होगी या मायने नहीं रखता, क्योंकि समय बदल गई है, परिस्थिति बदल गई है। लेकिन जब ज्योतिष लिखा गया होगा तब पुत्र की कामना बहुत सारे लोग रखते थे कि हमारे घर में एक पुत्र संतान हो। पर हम आज कहेंगे कि आज की देश काल और परिस्थिति में उत्तम संतान प्राप्ति की हर कोई कामना करता है कि मेरी संतान अच्छी हो। तो उसके लिए हमें यह समझना है, आप ये समझ लीजिए सूत्र, इस सूत्र को समझ लेंगे। अगर समझ नहीं भी आए तो आप हमें कमेंट में लिख सकते हैं, हालाँकि बहुत ही आसान तरीके से हम आपको समझाने की कोशिश करेंगे। और बस इसको अपना लेना है आपको। जो भी नए जातक हैं जिनका विवाह हुआ है, इसको आप फॉलो करके देखिए, जरूर आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। देखिए क्या कहता है यह सूत्र। सबसे पहले सूत्र को पढ़ लेते हैं। शुभे त्रिकोणे केंद्रस्थे पापे षष्ठे त्रिलाभ के पुत्र कामा स्त्रियम। देखिए पुत्र कामा स्त्रियम यहां लिख दिया इसमें कि पुत्र की कामना रखने वाली स्त्रियां, है ना। गच्छे नरो युगमासु रात्रिषु। अब हमें समझना यह है कि इसका कहने का मतलब क्या है। पहले पहली लाइन का मतलब समझ लेते हैं कि शुभे त्रिकोणे केंद्रस्थे, जो शुभ प्लैनेट है कहां होने चाहिए? त्रिकोण और केंद्रस्थ। त्रिकोण किसको कहते हैं? देखिए फर्स्ट, फिफ्थ और नाइन्थ हाउस को त्रिकोण कहा जाता है। केंद्र किसको कहा जाता है? एक, चार, सात और दस। जब भी इन घरों में शुभ प्लैनेट हो तो उस समय में गर्भाधान करना चाहिए। अब एक बात और लिख दी गई, क्या लिख दी गई? पापे षष्ठे त्रिलाभ के पाप ग्रह कहां हो? पाप ग्रह एक पांच नौ में ना होकर, एक चार सात दस में ना होकर कहां होने चाहिए? षष्ठे त्रिलाभ के। अब देखिए संस्कृत में जब श्लोक लिखे जाते हैं ना, षष्ठे पहले लिख दिया, त्रिलाभ के बाद में लिख दिया, तो षष्ठे का मतलब है छठा, त्रि का मतलब है यहां पर तीन, और लाभ के यहां पर हो गया लाभ भाव, इसको कहा जाता है ज्योतिष में ग्यारह नंबर भाव को। तो कहां होने चाहिए पाप प्लैनेट? पाप प्लैनेट कौन से हैं? शनि, आपका सूर्य, मंगल, राहु, ये जो प्लैनेट हैं, ये प्लैनेट हैं क्रूर, षष्ठे पाप प्लैनेट। तो कहां होने चाहिए? तीन, छह और ग्यारह में। अब आगे आ जाते हैं पुत्र कामा स्त्रियम। यहां पर कहते हैं कि पुत्र की आपकी कामना है तो गच्छे नरो युगमासी रात्रिषु। तो यहां पर कहने का तात्पर्य यह है कि अगर आप पुत्र संतान चाहते हैं, उत्तम संतान चाहते हैं, तो आपको कहां युगमासु, गच्छे नरो युगमासु। युगमासु का मतलब है जोड़ों में। तो कब से देखिए कब गर्भाधान करना है, इनका कहने का मतलब है कि गर्भाधान तब करें जब स्त्री रजोधर्म में हो, अपने से कौन से छठे दिन, सिक्स्थ डे, और फिर कब, आठवें दिन, दसवें दिन, बारहवें दिन, चौदहवें दिन और सोलहवें दिन, अपने रजोधर्म से इन दिनों में अगर गर्भाधान करते हैं तो पुत्र संतान की प्राप्ति के चांसेस बढ़ जाते हैं या उत्तम संतान के प्राप्ति के चांसेस बढ़ जाते हैं। ऐसा इस श्लोक का मानना है, ज्योतिषियों का मानना है जिन्होंने यह श्लोक लिखा है। हमारा काम इसको डिकोड करना है और सही इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचाना है। हो सकता है कि इसको इंटरप्रिटेशन में, बताने में हमसे भी कुछ गलती हो गई हो, क्योंकि हम इतने <clears throat> विद्वान नहीं हैं कि जो हमारे ऋषियों ने कहना चाहा हम उसे इतनी आराम से कह दें, लेकिन जो इसका तात्पर्य निकलता है, भावार्थ है, वह हमने आप तक पहुंचाने की कोशिश की है। इसको अगर आप फॉलो करेंगे तो मैं ऐसा समझता हूं आपको जरूर लाभ मिलेगा। आज के लिए इतना ही। अगर पसंद आया हो वीडियो तो आगे जरूर शेयर करें। नमस्कार।